Hello friends, SK fashion designer में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम पुरानी कुर्ती का बहुत ही बढ़िया तरीके से यूज़ करने वाले हैं। उस पर एम्ब्रॉयडरी हो रखी है, उसका जो एम्ब्रॉयडरी वाला वर्क है उसका आज हम यूज़ करने वाले हैं। तो वीडियो पूरा देख लीजिएगा, वीडियो आपके बहुत ही काम आने वाला है और आपको काफ़ी पसंद भी आएगा। तो आज हम डाइनिंग table mat बनाना सीखेंगे और उस पर डिज़ाइनिंग करेंगे बहुत ही प्यारे तरीके से। तो चलिए ज़्यादा बातें ना करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए ये मेरी कुर्ती है, काफ़ी पुरानी है, जॉर्जेट फैब्रिक है, ऊपर जो है थोड़ा सा सिंथेटिक फैब्रिक है और इसकी बाजू आर्म होल के नीचे आप देख सकते हैं जा बहुत ज़्यादा ये ख़राब हो गई है, क्योंकि यहाँ पे ना स्टोन के साथ लग लग के बाजू का कपड़ा बिल्कुल से ख़राब हो गया है। और ये इसका जो नीचे पार्ट है घेरे वाला, उसमें बहुत ही प्यारा सा ये देखिए वर्क हो रखा है, लेकिन बीच बीच में से ये जो एम्ब्रॉयडरी वाला जो पैच है, कई कई जो थोड़े थोड़े ख़राब हो गए हैं, उनका मैं यूज़ कर लूँगी थोड़े थोड़े धागे कट करके। और ये पैच वर्क जो है आप सूट के ऊपर भी कर सकते हैं, जैसे इन पैचेस को कट करके कैसे कट करते हैं वो भी आज आपको दिखाने वाली हूँ। तो आप कोई प्लेन सूट लेकर उस पर भी इस तरह से पैच वर्क कर सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले हमने क्या करना है, एक मैंने प्लास्टिक की बोरी ली है, देखिए बीच में डाली है, नीचे लाइनिंग का कपड़ा रखा है और ऊपर जो है हमारा मेन फैब्रिक है। सबसे पहले हमने चारों साइड से इसको स्टिच कर लेना है। तो ये डाइनिंग table mat है, आप कुछ भी बना सकते हैं, बेडशीट बना लीजिए, कुशन कवर बना लीजिए, पिलो कवर, कुछ भी आप किसी भी प्रोजेक्ट पे आप इस तरह से डिज़ाइनिंग जो है कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं आपको बताती हूँ, ज़रूरी नहीं है आप मैट बनाइए, मैं तो आपको डिज़ाइनिंग करना बताती हूँ। तो आप बड़े साइज़ का जो भी बेडशीट, पिलो कवर जो भी बनाना चाहते हैं ना, बना लीजिए। मेरा मेन मतलब होता है आपको डिज़ाइनिंग करना बताना, थोड़ा सा आइडिया बताना, तो इसीलिए आइडिया मैं शेयर करती हूँ। अब देखिए जो मैं इस पर डिज़ाइनिंग करने वाली हूँ, ज़रूरी नहीं है आप भी डाइनिंग टेबल बनाओ, आपको जो बनाना है आप बना सकते हैं। और डाइनिंग टेबल का पूरा सेट आप बना लीजिए, बेड रनर बना लीजिए, पूरा आ, सेम पूरा सेट आप इस तरह से रेडी कर सकते हैं। तो सबसे पहले देखिए हमने बीच में क्विल्टिंग कर लेनी है। तो चार चार इंच का गैप छोड़ते हुए ये देखिए इस तरह से मैंने सिलाइयाँ लगा ली। अब इस साइड को मोड़ लेंगे, मशीन से हम बिल्कुल भी सिलाई को निकालेंगे नहीं कपड़े को, और इस तरह से घुमाते हुए पूरा मैंने इस पर क्विल्टिंग कर ली है। तो आप देख सकते हैं वाटर प्रूफ है, इसमें हमने प्लास्टिक की बोरी डाली है, पानी वगैरह गिर जाएगा तो नीचे पानी नहीं निकलेगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये जो पैच हैं ये देखो किस तरह से हमने कट करने हैं, ये मैं आपको दिखा देती हूँ। इसके ना बिल्कुल भी धागे वगैरह नहीं निकलेंगे। अगर आपको लगता है कि धागे निकलेंगे तो बिल्कुल भी धागे नहीं निकलेंगे। आगे कट करके फिर मैं आपको दिखाती हूँ किस तरह से हमने लाइटर की हेल्प से इसको आ, साइड साइड से जो कपड़ा रह जाता है ना, लाइटर के साथ हमने इसको हल्का हल्का सा जला के इकट्ठा हो जाएगा, ये बिल्कुल भी इसके धागे जो है नहीं निकलेंगे। तो देखिए एक पैच जो है मैंने कट कर लिया है, ये देखो। तो इस तरह से अगर आप कोई एम्ब्रॉयडरी कराने जाते हो ना, एम्ब्रॉयडरी वाले के पास बुटीक पे जाते हो, तो बहुत सारे आपके पैसे लगेंगे। एम्ब्रॉयडरी का वर्क जो है काफ़ी महँगा होता है। तो देखिए इस तरह से लाइटर की हेल्प से हमने हल्का हल्का सा यहाँ से ये देखो इस तरह से अभी धागे इसके जो कपड़ा था ना एकदम से इकट्ठा हो जाएगा और धागे बिल्कुल भी नहीं निकलेंगे। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप अपने सूट पे भी डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। अभी काफ़ी सारे पैच मैंने रखे हैं, मैं एक प्लेन सूट लूँगी उस पर भी डिज़ाइनिंग करूँगी। जो थोड़े थोड़े ख़राब थे वो मैंने जैसे ये जो मैंने डाइनिंग table mat बनाया है ना उसके लिए यूज़ कर लिए, और भी कुछ बना लूँगी जो थोड़े थोड़े धागे वगैरह निकले हैं। लेकिन जो अभी बिल्कुल बढ़िया है ना अच्छे से, उनको मैं सूट के ऊपर डिज़ाइन करूँगी, उनको बिल्कुल भी बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करूँगी। वेस्ट तो हमने ये भी नहीं किए, ये भी हमने डाइनिंग टेबल का मैट बना लिया। और सेंटर पे ना मैंने निशान लगा लिया जहाँ पे कि हमने पैच लगाने हैं। तो फ्रेंड्स पहले साइड पे मैं इस पर दो कलर की पट्टियाँ लगाऊँगी, हल्का सा इसको थोड़ा सा अच्छा सा लुक देने के लिए ना। ये देखिए येलो कलर की मैंने यहाँ पे पट्टी लगा ली साइड पे। तो आप जैसा भी कलर आपके पास पड़ा है देखिए आप लगा सकते हैं। अभी मेरे पास जो कलर पड़े होते हैं ना काफ़ी सारे रोज़ आपको पता है दोनों चैनल पे मैं वीडियो डालती हूँ, तो काफ़ी सारे कतरन जो पुराने कपड़े होते हैं आगे से आगे मेरे चलते रहते हैं, उन्हीं में से कभी कोई कपड़ा यूज़ कर लिया, कभी कोई कपड़ा यूज़ कर लिया, कभी पुराने कपड़े कोई निकल गए हैं ना, तो इस तरीके से ही मैं बनाती रहती हूँ। और फ्रेंड्स ये जो बाकी कपड़ा इसका बचा है ना कुर्ती का बैक साइड वाला प्लेन वाला, वो मैं दूसरे चैनल पे उसका वीडियो आएगा, आ, आज ही उसका वीडियो आएगा, तो वो भी आप ज़रूर देखिएगा। बाकी कुर्ती का उस पर यूज़ करूँगी, एक पल्ले का बैक साइड वाला जो है ना उसका यूज़ मैं उस पर करूँगी। जो अंदर वाली साइड पे लाइनिंग लगी थी ना उसका यूज़ किया है मैंने, तो दूसरे चैनल पे आप जाकर देख लीजिएगा। अभी कुर्ती का और भी कपड़ा बचा है तो उसमें से भी देखूँगी। अगर फ्रेंड्स अगर आप बैग वगैरह या क्लच वगैरह भी सीखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट ज़रूर करना, उसका भी वीडियो मैं अपलोड कर दूँगी। अगर आप बैग वगैरह सीखना चाहते हैं या आप और क्या सीखना चाहते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और फ्रेंड्स ये देखिए एक पट्टी मैंने लगा ली और दूसरी पट्टी को भी दूसरी साइड से लगाते हुए आप देखिए यहाँ पे ना हमने और पट्टी नहीं लगानी है, बस दो दो ही। अब इसको फोल्ड कर लूँगी, ये देखिए इस तरह से फोल्ड करते हुए यहाँ पे ऊपर से मैं सिलाई लगा लूँगी। सिलाई हमने बिल्कुल फिनिशिंग के साथ लगानी है।
बिल्कुल किनारे किनारे पे अच्छे से सिलाई लगाते हुए हमने दो पट्टियाँ लगा ली। सेम इसी तरीके से दूसरी साइड पे भी येलो और ये मजेंटा कलर मैं लगा लूँगी। ये देखो, ठीक है? इसी तरीके से दूसरी साइड पे भी लगा के फिर मैं आपको दिखाती हूँ। आगे हमने क्या करना है। तो देखिए ये जो पैच हैं, इस तरह से सेंटर में रखते हुए हमने इनको पहले पिन लगा के, ये देखो अच्छे से पिन लगा के सेट कर लेना है। अभी मैंने ना तीन कट किए थे, लेकिन इसमें दो ही मेरे यूज़ होंगे, बाकी का यूज़ मैं बाद में करूँगी। आप देखिए, अगर आपके पास जिग जैग वाली मशीन है तो जिग जैग की मशीन के साथ भी आप इनको अटैच कर सकते हैं। मेरे पास जिग जैग वाली मशीन है, लेकिन मैं सिंपल मशीन से ही आपको इसलिए बताती हूँ ज़्यादातर कि हर किसी के पास वो वाली मशीन नहीं होती। आ, सिंपल सी सिलाई मशीन होती है, तभी मैं ज़्यादातर इसी मशीन पे आपको बताती हूँ। लेकिन जब सूट पे मैं करूँगी ना डिज़ाइनिंग तो जिग जैग वाली मशीन के साथ इनको अटैच करूँगी। फिर आपको दिखाऊँगी प्यारा सा डिज़ाइन रेडी करेंगे हम सूट का। ये देखो इस तरह से। तो जितने भी अभी काफ़ी सारे पैच हैं मेरे पास तो एक सूट पे और उसका सलवार पे भी डिज़ाइन हो डिज़ाइन हो जाएगा। तो सूट पे और सलवार पे अगर थोड़े बचेंगे तो दुपट्टे पे भी लगा लूँगी। ये देखो, अभी पैच जो थे एक पैच हमने अटैच कर लिया है। तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा इसका लुक आया है ना। देखने में भी अच्छा लग रहा है और साइड पे हमने जो पट्टियाँ लगाई है, इसके साथ ये और भी सुंदर लग रहा है। अब देखिए चारों साइड से पट्टी लगा के हमने इसको फिनिशिंग करनी है। पैच जो है हमने अटैच कर लिए हैं। अब देखिए फिनिशिंग वाली पट्टी हमने चारों साइड से लगाते हुए इसको रेडी करना है और फाइनल हमारा ये इसका जो फाइनल लुक है बहुत ही प्यारा आएगा। तो इस तरह से आप जितने भी आपको मैट चाहिए डाइनिंग टेबल के लिए आप बना सकते हैं। आप सेंटर table mat बना लीजिए, table runner बना लीजिए, कुशन कवर, पिलो कवर, कुछ भी हर वीडियो में मैं फ्रेंड्स आपको बताती हूँ। आप इस तरीके से बेडशीट भी बना सकते हैं। बेडशीट बनानी है तो उसमें आप फोम का यूज़ कर सकते हैं। जो बारीक वाली दो या तीन एम एम वाली जो फोम होती है ना, उसका यूज़ आप कर सकते हैं। अगर मैट बना रहे हो, floor mat या डाइनिंग table mat, तो उस पर आप प्लास्टिक की बोरी का यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह से थोड़े बड़े साइज़ का भी आप बना सकते हैं बच्चों के लिए, जहाँ पे कि बच्चे अपना पेंटिंग वगैरह करते हैं, होमवर्क करते हैं। कई बार बच्चे क्राफ्ट का काम करते हैं, पेंटिंग करते हैं, पानी वगैरह या कलर गिर जाता है। तो इस तरह के मैट अगर आप बच्चों के लिए बनाकर रखोगे तो या बेड पे बैठ रहे हैं या या फ्लोर पे बैठ रहे हैं तो उसको आप बिछा के बच्चों को इस तरह से मैट जो है बना सकते हैं बड़े साइज़ के। काफ़ी काम आते हैं। तो फ्रेंड्स, जो ये चीज़ें मैं आपको बताती हूँ, डेली यूज़ होने वाली चीज़ें होती हैं जो कि मैं आपको डेली बनाना बताती हूँ। तो इस तरह की चीज़ें अगर आप घर के लिए, अपने घर के लिए बना के रखते हैं ना, तो काफ़ी आपका काम जो है आसान हो जाता है। जैसे बच्चों के लिए खाना खाने के लिए या सजाने के लिए, डेकोरेशन के लिए कहीं पे भी आप इनको यूज़ में ला सकते हैं। तो देखिए, ये हमारा डाइनिंग टेबल मैट जो है बनके रेडी हो गया एकदम से। बहुत ही बढ़िया इसका लुक आया है, आप देख सकते हैं। काफ़ी सुंदर इसका जो patch work है ना, ये काफ़ी अच्छा लग रहा है। और इस तरह से अगर हम एम्ब्रॉयडरी कराएंगे ना मार्केट से तो काफ़ी महंगा होगा। तो अगर आपके पास भी इस तरह से पुराने सूट पड़े हैं जिन पे कि कोई वर्क हो रखा है, तो उनको आप कभी भी भूल के मत फेंकिएगा, क्योंकि इस तरह के आ, हमारे ये चीज़ें जो है बहुत ही काम आती हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।